तो चलिए फिर से हिमाचल का रुख करते हैं। हिमाचल में लगातार जो मौसम का मिजाज सुबह से बना हुआ है उसकी तस्वीरें सबसे पहले आपको दिखा देते हैं। सुंदरनगर, स्वारघाट, नालागढ़। स्वारघाट की तस्वीर में देखिए, सुबह की तस्वीर है, लेकिन तस्वीर देखकर ऐसा लग रहा है मानो यहाँ पर शाम हो गई हो, रात हो गई हो। ज्वालामुखी की तस्वीर में भी आप इसी तरीके का देख सकते हैं। कुल्लू में यहाँ पर बर्फबारी होती हुई भी नजर आ रही है। राजगढ़, बिलासपुर, सुंदरनगर में भी तेज बारिश हुई, जिसके बाद एक तरफ जो गर्मी बढ़ती हुई नजर आ रही थी उससे थोड़ी राहत लोगों को जरूर मिली है, लेकिन हिमाचल प्रदेश में कहीं ना कहीं बिजली की समस्या भी लोगों को इससे जूझना पड़ रहा है। दूसरी तरफ किसानों को काफी परेशानी हो रही है क्योंकि लॉकडाउन के चलते पहले से ही किसान काफी परेशान थे, लेकिन ऐसे में जब तेज बारिश हुई है तो कोई व्यवस्था ना होने की वजह से किसानों की फसलें खराब हुई हैं, जिसके बाद उन्होंने लगातार सरकार से यही गुहार लगाई है कि उन्हें मुआवजा दिया जाए। तो हिमाचल प्रदेश के अलग अलग जिलों से इस वक्त संवाददाता मेरे साथ जुड़ रहे हैं। शिमला से विकास शर्मा मेरे साथ जुड़ रहे हैं, कमलेश बोध मनाली से जुड़ रहे हैं, पालमपुर से अनूप धीमान और ऊना से राजनपुरी मेरे साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले मनाली का मैं रुख करूंगी। कमलेश, क्योंकि सुबह से ही तस्वीरें हम देख रहे हैं, लगातार हिमाचल प्रदेश में मौसम का मिजाज बदल रहा है, तेज बारिश हो रही है, मनाली के क्या हालात हैं?
देखिए पूजा, मैं बता दूं आपको, आज सुबह से जो जो मनाली का जो मौसम है, पूरे हिमाचल का ही मौसम जो है वो करवट बदल दी थी मौसम ने।
हम्म।
मनाली की मैं बात करूं, आज सुबह तो सुबह नौ बजे के आसपास काफी तेज बारिश हुई पूजा।
जी।
उसके बाद जो है, हालांकि अभी की मैं अगर बात बता दूं तो अभी यहाँ पे बादल छट के काफी हद तक और हल्की हल्की धूप भी खिली है पूजा। लेकिन जिस तरह से जो जो मौसम ने जो करवट बदली है, हालांकि मौसम विभाग ने पहले कहा था कि अगले तीन दिनों तक मौसम खराब रहेगा, तो उसका सीधा असर देखने को मिल रहा है, सुबह से ही देखने को मिल रहा है।
जी।
इसका जो है जो जो प्रदेश का ऊपरी इलाका है पूजा, उस पे जो इन दिनों बागबानी पे इसका खास जो है जो जो प्रतिकूल असर देखने को मिल रहा है, क्योंकि बागबानी का मैं आपको बता दूं, सेब की जो है सेटिंग होने के बाद जो है सेब के जो छोटे छोटे दाने लगने शुरू हो गए हैं, तो उसके बाद जो सबसे ज्यादा जो जो खतरा रहता है पूजा, वो रहता है जो जो हेल स्ट्रोम होता है, जो जो ओले पड़ते हैं, उसके कारण जो है बागबानी को जो है भारी नुकसान होता है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
हालांकि अभी तक जो ओले नहीं पड़े, लेकिन अगले तीन दिनों तक जिस तरह से मौसम विभाग ने जो जो अलर्ट जारी किया है, येलो अलर्ट जारी किया है पूजा, उसमें यही कहा गया है कि हवाओं के साथ तूफान तूफान भी चलेगा और साथ में जो है गर्जन गर्जन के साथ जो है हेल जो ये जो ओले है, ओले पड़ने के कारण जो है बागवान काफी चिंतित नजर आ रहे हैं पूजा, क्योंकि जैसे ही जो।
जी। हम्म। ठीक है। जी। हम्म बिल्कुल बिल्कुल कमलेश, मैं वापस आपके पास लौट रही हूँ, वापस लौट रही हूँ आपके पास। पालमपुर से अनूप धीमान इस वक्त मेरे साथ जुड़े हैं। पालमपुर में क्योंकि बागवान भी काफी ज्यादा है, सेब की फसल वहां पर काफी ज्यादा होती है। अनूप, क्या कहना है किसानों का ऐसे में, क्योंकि बारिश जो हुई है कितना नुकसान हुआ है किसानों को? अनूप, आप तक मेरी आवाज पहुंच पा रही है? चलिए, मैं इस वक्त ऊना लिए चलती हूँ आपको सीधा। राजनपुरी मेरे साथ वहां पर जुड़े हुए हैं। राजन, क्या वहां पर क्या कहना है किसानों का, कितना नुकसान किसानों को हुआ इस बारिश की वजह से?
पूजा, मैं आपको बताना चाहूंगा कि सुबह तेज आंधी और तेज तूफान के साथ बारिश और ओलावृष्टि हुई है, जिसके चलते 70% किसानों ने जो अपनी गेहूं संभाली थी, लेकिन 30% किसानों की गेहूं जो है अभी खेतों में ही है, जिसके चलते उन्हें नुकसान हुआ है।
जी। हम्म
एक मैं यहाँ और बताना चाहूंगा कि इस बार जो है आम की बम्पर फसल हुई है। जिस तरह मौसम विभाग बता रहा है कि आने वाले तीन दिनों में तेज आंधी और बारिश होगी, तो जिसके चलते जो है तेज आंधी के चलते आम की फसल बर्बाद होगी। लॉकडाउन के चलते किसान पहले से ही चिंतित है और ये जो मौसम विभाग ने चेतावनी दी है, इसके चलते किसान की चिंताएं जो है वह बढ़ गई हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल राजन, मैं वापस लौटूंगी आपके पास। विकास शर्मा शिमला से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। विकास, एक तरफ तो जहां गर्मी से थोड़ी राहत मिली है लोगों को, लेकिन क्या बिजली आपूर्ति में इस वक्त दिक्कत आ रही है? क्योंकि जिस तरह से तेज बारिश हुई, आंधी तूफान वहां पर आया है, क्या बिजली आपूर्ति में किसी तरीके की समस्या आ रही है लोगों को?
बिल्कुल पूजा, और ये जो बिजली आपूर्ति जो बाधित होती है, सबसे ज्यादा असर जो है वो शहरी इलाकों में कम और ग्रामीण यानी कि जो कबायली इलाके हैं, कबायली इलाकों में सबसे ज्यादा असर इसी चीज का देखने के लिए मिलता है।
हम्म
और ये आज की बात नहीं है, इससे पहले भी जब भी आंधी तूफान या बारिश जो है वो तेज यहाँ पर होती है तो अमूमन इस तरह की घटना जो है वो सामने देखने के लिए मिलती है।
जी। जी।
तो ऐसे में जो कबायली इलाके होते हैं वहां पर सबसे ज्यादा असर होता है। इसके अलावा जो अगर ओलावृष्टि की बात करें, क्योंकि भारी भारी जो ओलावृष्टि है वो यहाँ पर इस दौरान हुई है, क्योंकि मौसम विभाग ने यह कहा था कि 9, 10 और 11 यानी कि तीन दिन जो है पश्चिमी विक्षोभ का असर HIMACHAL PRADESH में देखने के लिए मिलेगा।
हम्म जी। जी।
तो हुआ भी ऐसा ही, आज भी आज, आज जो असर है इसका बहुत ज्यादा है, क्योंकि आज सुबह से ही ओलावृष्टि हो रही है, जगह-जगह पर बारिश जो है वो हो रही है।
बिल्कुल। हम्म
पूरे HIMACHAL PRADESH से कुछ ऐसी ही खबरें सामने आ रही हैं और ज्यादातर फसलें जो है वो खराब हो रही हैं।
हम्म बिल्कुल।
इसके अलावा जो बागवान लोग हैं, कहा यही जा रहा है, जानकारों की अगर माने तो चालीस फीसदी जो फसल है सेब की, उसके ऊपर काफी बड़ा असर जो है वो HIMACHAL PRADESH में देखने के लिए मिला है।
हम्म जी। बिल्कुल बिल्कुल विकास, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
टूरिज्म इंडस्ट्री के बाद जो बागवानी है वो बहुत बड़ी आर्थिकी है।
जी।
जी।
ठीक है विकास, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट्स हम तक पहुंचाने के लिए। कमलेश आपका भी शुक्रिया, राजन आपका शुक्रिया ऊना से हम तक ये अपडेट्स पहुंचाने के लिए। अनूप धीमान आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो कुल मिलाकर HIMACHAL PRADESH में जो बारिश हुई है उसका किसानों पर काफी ज्यादा असर पड़ा है, क्योंकि फसलें खराब होने के कगार पर हैं।